डियर स्टूडेंट, अगर आपका एग्जाम 2024 में है और आपका सब्जेक्ट Psychology है यानी मनोविज्ञान है, तो ये वीडियो आपके लिए अति महत्वपूर्ण वीडियो है। डियर, इस वीडियो में अभी हम लोग कवर करेंगे Psychology के 50 वैसे प्रश्न जो परीक्षा में बार-बार पूछे जाते हैं। ये 50 प्रश्न को हर हाल में आपको रट लेना है, याद कर लेना है, ठीक है, क्योंकि आपके एग्जाम में यहाँ से 70 से 80% पक्का पूछा जाएगा। और आपको ये कमेंट बॉक्स में बताना है कि आप 50 प्रश्न में से आ, पहले से कितना प्रश्न का आंसर जानते थे, ठीक है, और सारे प्रश्न को अच्छे से देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक व्यक्ति का शील गुण है? तो पहला का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये। ऑप्शन नंबर ये क्या है? तो बुद्धि। और आपको मैं बता दूं फ्रेंड्स, आपको जो है सो आंसर यहाँ पे दिख जाएगा, है ना। तो आप जो है सो आंसर भी आराम से देख करके आप अपने दिमाग में सेट कीजिएगा कि हाँ आंसर जो है वो यहीं पे है, है ना। तो आपको जो है सो ज़्यादा वेट नहीं करना है, ठीक है। आपको जो है डायरेक्ट यहाँ पे आंसर दिख जाएगा। तो आप ध्यान से देखिए, है ना, और आंसर को अच्छे से दिमाग में सेट कर लीजिएगा कि ये जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन का आंसर ये होगा, है ना। तो पहला का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये। अब चलिए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरा। तो दूसरा क्वेश्चन क्या है, व्यक्ति के जीवन में सफलता का कितना प्रतिशत संवेदनात्मक बुद्धि से निर्धारित होता है? तो दूसरा का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, लगभग 70%, ठीक है, लगभग 70%। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थ्री है, जिस बच्चे की बुद्धि लब्धि 35 से 49 होती है उसे आ, किस श्रेणी में रखा जा सकता है? ठीक है, जिस बच्चे की बुद्धि लब्धि 35 से 49 होती है उसे किस श्रेणी में रखा जा सकता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गए हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, साधारण मानसिक दुर्बलता, ठीक है, इसका राइट आंसर है option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर चार है, बुद्धि संरचना मॉडल किसने विकसित किया? तो चार का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे गिलफोर्ड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है पाँच नंबर, बुद्धि के बहुतत्व सिद्धांत का प्रतिपादन कौन किया? बुद्धि के बहुतत्व सिद्धांत का प्रतिपादन कौन किया? तो पाँच का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ये थर्स्टन, ठीक है, ऑप्शन नंबर ये इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सिक्स है, समूह खंड सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी स्पीयरमैन, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन है, व्यक्ति की किसी विशेष क्षेत्र की विशेष योग्यता योग्यता कहलाती है। तो सेवन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अभिक्षमता। व्यक्ति की किसी विशेष क्षेत्र की विशेष योग्यता क्या कहलाती है? तो अभिक्षमता कहलाती है। अगला प्रश्न है एट नंबर, और मैं बता दूं आपको जो है सो इसी तरह से ऑल सब्जेक्ट का वीडियो मिलता रहेगा, तो इस चैनल पर नए होंगे तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। आपके एक 2024 का जो फाइनल एग्ज़ाम है, आपको जो है सो उस एग्ज़ाम के जो का जो तैयारी है वो आपको इस चैनल पे एकदम जीरो से हंड्रेड परसेंट तक एकदम करवा दिया जाएगा। तो आपको जो है सो लाइव क्लास करना है और जितने भी वीडियो आएंगे सारे वीडियो को अच्छे से देखना है, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, विभेदक परीक्षण का उपयोग किस मनोवैज्ञानिक ने भारतीय अनुकूलन के अनुसार विकसित किया है? तो ऑप्शन यहाँ पे ए है होरेस, ऑप्शन बी है वलास, ऑप्शन सी है जेपी गिलफोर्ड और ऑप्शन डी है जे एम ओझा। तो एट का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ओके, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन है, प्रतिभाशाली बालकों की सबसे बड़ी विशेषता है। तो यहाँ पे ऑप्शन है सूझ, दृढ़ता, मौलिकता, संवेदनात्मक परिपक्वता। तो नाइन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ये हो जाएंगे सूझ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस है, व्यक्तित्व का विश्लेषणात्मक सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो दस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये कार्ल युंग ने। ग्यारह नंबर, किसने कहा जन्मक्रम व्यक्तित्व का निर्धारक है? तो ग्यारह का राइट आंसर है option number D. Option number D क्या है? तो एडलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह नंबर, निम्नांकित में से कौन युंग के व्यक्तित्व प्रकार के अंतर्गत नहीं समझा जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी एंडोमार्फी। ओके, अगला प्रश्न है तेरह नंबर, सीखने के सूझ सिद्धांत के अनुसार प्राणी की सफलता मिलती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा क्रमशः, ठीक है। और आपको अगर आ, कुछ भी पूछना हो मेरे से तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, आप अपना सुझाव दे सकते हो। ओके, तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर अगला क्या है, एडलर के मनोविज्ञान को कहा जाता है। तो इसका सही आंसर है option number C. Option number C क्या है? तो मानवतावादी मनोविज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, व्यक्तित्व भिन्नता का अर्थ होता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। इसका राइट आंसर है option number C. Next question है सोलह नंबर, निम्नांकित में से कौन वास्तविकता का नियम से निर्देशित होते हैं? तो सोलह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे अ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह है, फ्रायड के अनुसार मन के आकारात्मक मॉडल है।
तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए है चेतन, ऑप्शन बी है उपा, ऑप्शन सी है अहम और ऑप्शन डी है प्राहम। तो सेवनटीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे उपहा। ठीक है, अगला प्रश्न है एटीन नंबर, पी एफ अध्ययन को किसने विकसित किया? तो एटीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा रोजेन ज्विंग। ठीक है, इसका राइट आंसर है option number A. Next question है टी ए टी को किसने विकसित किया? तो उन्नीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी मार्गन और मरे ने। क्वेश्चन नंबर अगला है इड आधारित है, तो इड जो आधारित है इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी सुखेप्सा के सिद्धांत पर। ओके, और व्यक्तित्व के शीलगुण के आधार पर किसने व्यक्तित्व को विभाजित किया? तो 21 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी होगा सेल्डन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है 22 नंबर, टाइप ए और बी के व्यक्तित्व का प्रतिपादन किसने किया? तो इसका सही आंसर है option number A Friedman. Option number A इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है तेईस नंबर, किसने व्यक्ति को पूर्ण रूप से कार्यशील व्यक्ति माना है? इसका सही आंसर है option number A Carl Rogers ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, सामान्य अनुकूलन संलक्षण की तीसरी अवस्था का नाम क्या है? चौबीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए परिसराती अवस्था। ओके, इसका सही आंसर है option number A. Question number पच्चीस है, दबाव प्रतिरोधी व्यक्तित्व में कौन विशेषता नहीं पाया जाता? तो इसका सही आंसर क्या होंगे? इसका सही आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर डी नियंत्रण। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर देखिएगा छब्बीस नंबर, आक्रामकता का अध्ययन करने के लिए आप निम्नांकित में से किस विधि को सबसे अधिक उपयुक्त मानते हैं? ठीक है, तो 26 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए अंतरी, अंतर्निरीक्षण। ठीक है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या है सत्ताईस नंबर, व्यक्तियों में शारीरिक बीमारियों में कितने प्रतिशत तक दबाव की भूमिका महत्वपूर्ण है? तो सत्ताईस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी होगा पचास से सत्तर प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर, सामान्य अनुकूलन संलक्षण में कितनी अवस्थाएं पाई जाती हैं? तो अट्ठाईस का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए है तीन, दो, चार, पाँच। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये तीन। ठीक है, ऑप्शन इसका ये सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उनतीस नंबर, लक्ष्य प्राप्ति में बाधा और आवश्यकताओं एवं अभिप्रेरकों के अवरोध होने से क्या उत्पन्न होता है? तो उनतीस का सही आंसर है option number B. Option number B क्या है तो कुंठा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीस नंबर, कौन सी क्रिया जीवन शैली में व्यापक रूप से लोकप्रिय अनुमोदन प्राप्त करने जैसा परिवर्तन लाती हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी व्यायाम। ठीक है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है बत्तीस नंबर, निम्न में असामान्य की कौन सी कसौटी सर्वोपरि है? तो बत्तीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी होगा समायोजन की उपयुक्तता। नेक्स्ट क्वेश्चन है तैंतीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन स्नायु विकृति नहीं है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये मनोविदलता। ओके, इसका राइट आंसर है तैंतीस का ऑप्शन नंबर ये मनोविदलता। अगला प्रश्न है चौंतीस नंबर, किसने सर्वप्रथम स्वीकार किया कि द्वंद्व एवं अंतर व्यक्तिगत संबंधों में बाधा मानसिक विकारों में महत्वपूर्ण कारक है? तो चौंतीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी सुकरात। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव नंबर, द्विध्रुवीय विकार के दो ध्रुव हैं। तो पैंतीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी उन्माद तथा विषाद। इसका करेक्ट आंसर है option number B. Next question है थर्टी सिक्स नंबर, दिमोसी ट्वेंटी वन का अन्य नाम क्या है? तो छत्तीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये हो जाएंगे डाउन संलक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतीस नंबर, आक्रमण के मूल प्रवृत्ति सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? सैंतीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी होगा फ्रायड ने। अगला प्रश्न है थर्टी एट नंबर, निम्नलिखित में उप सामान्य व्यवहार के कौन से प्रतिप्रेक्ष्य नहीं है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी होगा जैविक। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है द्विस्मृतित व्यक्ति में कौन से लक्षण पाए जाते हैं? ठीक है, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा उपरोक्त सभी, यानी ये सभी लक्षण। ओके, अगला प्रश्न है चालीस नंबर, उत्तर अभिघातक दबाव विकार का लक्षण होते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी, यानी ये सभी। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है असामान्य मनोविज्ञान के आधुनिक युग के जनक कौन माने जाते हैं? तो इकतालीस का करेक्ट आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है बयालीस नंबर, मनोविदालिता पद का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो बयालीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ये होगा प्लेयूलर ने। ओके, अगला प्रश्न है फोर्टी थ्री नंबर, निम्नांकित में से कौन से दृढ़ता विकार नहीं है? तो फोर्टी थ्री का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी होंगे मनोविच्छेदी आत्मविस्मृति। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है चौवालीस नंबर, मानसिक बीमारी के वर्गीकरण की अत्यंत नवीनतम पद्धति क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे डी एस एम फोर। इसका करेक्ट आंसर है option number A. Next question है पैंतालीस नंबर, छवि निर्माता के कितने पक्ष हैं? तो दो तीन दो चार तीन पाँच, तो कितने हैं? पैंतालीस का पैंतालीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी होंगे चार, ठीक है, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स नंबर, आधुनिक चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे माना जाता है? तो फोर्टी सिक्स का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी फ्रेड, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है फोर्टी सेवन नंबर, सामूहिक अचेतन के विषय को क्या कहा जाता है? ठीक है, विषय को कहा जाता है तो क्या कहा जाता है? तो फोर्टी सेवन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये ए हो जाएंगे मनोग्रंथि। फोर्टी सेवन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मनोग्रंथि। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी एट नंबर, व्यवहार चिकित्सा किस सिद्धांत पर आधारित है? तो फोर्टी एट का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी होगा प्रत्यक्षण सिद्धांत पर, ठीक है, इसका राइट आंसर है option number C. Next question है फोर्टी नाइन नंबर, योग एक डॉट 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 क्या है? तो क्या हो जाएंगे योग एक क्या है? तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है वैकल्पिक चिकित्सा, ठीक है, योग एक क्या है? तो वैकल्पिक चिकित्सा है। अगला प्रश्न है पचास नंबर, मनोविदलता की चिकित्सा के संबंध में सर्वप्रथम किस चिकित्सक ने अध्ययन किया? तो पचास का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे बलूर बलूरर ने, ठीक है, बलूलर ने, ठीक है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। तो आज के इतना है फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को आप वन के जो है सो आपको लाइक करना है, ठीक है। आप जितना जल्दी वन के लाइक कंप्लीट करोगे तो इसका जो है वो पार्ट टू वीडियो आएगा, ठीक है। और इसी तरह से आपके सारे सब्जेक्ट को आ, मैं कवर करूँगा। तो आप अधिक से अधिक शेयर करो, लाइक करो और चैनल पर नए हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब करो, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.
आपका फाइनल परीक्षा काफ़ी करीब आ चुका है और काफ़ी स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम है कि उनका तैयारी अच्छे से नहीं हुआ है, ठीक है। इसी स्थिति को देखते हुए हमारे अनुभवी शिक्षकों के द्वारा एक ऐसा पीडीएफ तैयार किया गया है कि आप अभी से पढ़ करके आप 90 प्लस ला सकते हो। इसका मैं 100% गारंटी देता हूँ, ठीक है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो उसका कुछ चार्जेस है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप एसएमएस करें seven two seven four eight double zero eight nine one पर।